Hello friends, welcome to LS food life. और आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ आम की खट्टे मीठे chutney. और आम की सीजन भी है तो आम की खट्टे मीठे chutney तो बनाना बनता है। और इसे हम बहुत ही सिंपल और इजी वे में बनाएंगे। बनाना आसान है और ये टेस्ट में बहुत ही ज़्यादा लाजवाब होती है। तो चलिए आज के खट्टे मीठे आम की chutney को शुरू करते हैं। अगर आज का recipe आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। साथ ही Well Icon को प्रेस कर दें ताकि मेरी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। kacche aam ki chutney बनाने के लिए मैंने यहाँ पे दो आम ले लिया है, आप देख सकते हैं। और ये थोड़ा बड़े साइज़ की है और ये वजन में करीब 500 ग्राम। तो सबसे पहले हम आम का जो ये आगे वाला है ना, ये हम काट लेंगे और फिर हम इसे छील लेंगे, यानी कि इसका पिल निकाल लेंगे। तो आम को मैंने छील लिया है, आप देख सकते हैं, यानी कि इसका पिल निकाल लिया है। तो इसे हम काट लेंगे लंबे लंबे साइज में। और जो इसका जो बीज है ना, आप देख सकते हैं अंदर बीज है, इसे हम निकाल लेंगे। और मैंने दो आम यूज़ किया, आप चाहे तो दो से तीन भी यूज़ कर सकते, यानी क्वांटिटी कम या ज़्यादा आप कर सकते हैं। और केयरफुली इसे बीज को निकाल लें। और मैं लंबाई में काट रही हूँ, आप चाहे तो छोटे छोटे टुकड़े में भी काट सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं है। आपको छोटे या और पतला अगर काटनी है तो आप उससे भी काट सकते हैं। तो आम हमारा सारा कट हो चुका है, आप देख सकते हैं। इसे हम धो लेंगे एक से दो बार, यानी कि वॉश कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं, तो आम को मैंने वॉश कर लिया अच्छी तरह से। तो चलिए अब हम चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस पे, यानी कि chutney बनाने के प्रोसेस में। दो टेबलस्पून यानी कि दो बड़ी चम्मच हम सरसों का तेल गरम कर लेंगे। और chutney ज़्यादातर इस सरसों के तेल में अच्छा लगता है। अगर आप चाहे तो कुकिंग का दूसरा ऑयल भी यूज़ कर सकते हैं। साथ ही इसमें हम डालेंगे चार सूखी मिर्ची। आप चाहे तो सूखी मिर्ची तोड़ के भी यूज़ कर सकते हैं, और अगर आपको सूखी मिर्ची ज़्यादा लगे तो आप सूखी मिर्ची कम यूज़ कर सकते हैं। और आधे छोटे चम्मच ब्लैक सरसों, अगर आपके पास ब्लैक सरसों नहीं है तो आप वाइट सरसों भी यूज़ कर सकते हैं। और जब सरसों चटकने लगे फिर हम इसमें डालेंगे आम। जो आम हम कट के रखे हैं वो हम डाल देंगे। इसे चला दे इस तरह से। और इसमें हम डालेंगे एक चौथाई कप चीनी। चीनी अगर मतलब मीठा अगर कम या ज़्यादा चाहिए तो चीनी आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और एक चौथाई छोटा चम्मच नमक। नमक एक चौथाई छोटा चम्मच या फिर स्वाद अनुसार यूज़ करें। नमक और चीनी को अच्छी तरह से मिक्स कर लें। जब ये मिक्स हो जाए फिर हम इसे ढक के लो फ्लेम पे दो मिनट के लिए कुक कर लेंगे ताकि आम थोड़ा सॉफ्ट हो जाए। आम को हम ज़्यादा सॉफ्ट नहीं करेंगे।
तो दो मिनट के बाद मैंने ढक्कन खोला है, आप देख सकते हैं आम हल्का सॉफ्ट हुआ है लेकिन ज़्यादा नहीं हुआ है। और इसमें हम कुछ और भी इंग्रेडिएंट्स यूज़ करेंगे और इसमें ज़्यादा इंग्रेडिएंट्स हम यूज़ नहीं करेंगे, बहुत ही कम सामग्री से ये बनके तैयार हो जाते हैं और इसे बनाना आसान है और टेस्ट इसका बहुत ही लाजवाब होते हैं। आप इस तरह से बना के देखिए। एक चौथाई छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, अगर आपको तीखा कम या ज़्यादा चाहिए तो लाल मिर्च पाउडर आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और ये नॉर्मल लाल मिर्च पाउडर है जो कि तीखा बहुत ही ज़्यादा है। और एक चुटकी हल्दी पाउडर, एक चुटकी से ज़्यादा इसमें हल्दी पाउडर की ज़रूरत नहीं है। हल्दी और लाल मिर्च पाउडर को हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और इसमें हम थोड़ा पानी यूज़ करेंगे। और मैंने इसमें करीब पानी तीन से चार टेबलस्पून पानी यूज़ किया है, इससे ज़्यादा नहीं होंगे। अगर आपको ग्रेवी वाले चाहिए तो आप पानी थोड़ा ज़्यादा यूज़ कर सकते हैं इसमें। और इसे हम लो फ्लेम पे ढक के दो मिनट के लिए कुक कर लेंगे ताकि जो हल्दी और नमक हमने यूज़ किया उसका फ्लेवर आ जाए, मतलब वो कोटिंग हो जाए। दो मिनट के बाद मैंने ढक्कन खोला, आप देख सकते आम और थोड़ा सॉफ्ट हो चुका, लेकिन मैंने आम को पूरा नहीं गलने दिया, मतलब सॉफ्ट है लेकिन ज़्यादा इसको मतलब खिचड़ी नहीं बन जाता वैसा नहीं किया। आप देख सकते हैं। आप chutney का कलर देखिए, कलर कितना लाजवाब है और बहुत ही अच्छा लगता है, टेस्ट बहुत ही अमेजिंग होता है इस खट्टे मीठे आम की chutney का। इसमें हम डालेंगे लास्ट में एक बड़ी चम्मच भुने हुए सौंफ और ज़ीरा की पाउडर है जो मैंने पहले तैयार करके रखे हैं, वो हम डाल देंगे। अगर आपके पास सौंफ और ज़ीरा भुनी हुई नहीं है पाउडर तो आप थोड़ा सा सौंफ और ज़ीरा भून के उसको कूट के यूज़ करें, क्योंकि इसका जो फ्लेवर सौंफ और ज़ीरा का वो बहुत ही अच्छा लगता है। आप डाल के देखिए। तो ये हम डाल देंगे और सौंफ और ज़ीरा को हम मिक्स कर लेंगे। इसे हमें पकाना नहीं है, ज़ीरा सौंफ डालने के बाद इसे बस मिक्स करनी है। तो ये लीजिए आम के खट्टे मीठे chutney हमारा तैयार है। तो गैस हम बंद कर देंगे और इसे सर्व कर लेंगे। तो चलिए चलते सर्व करने के प्रोसेस में। आपने देखा है इस chutney को कितने सिंपल और इजी वे में मैंने बनाया है। इसमें ज़्यादा तामझाम नहीं किया, बहुत ही सिंपल सा recipe और खट्टा और मीठा है जो कि बहुत ही अच्छा लगा। आम के सीजन में आराम का chutney ना बने ऐसा तो हो ही नहीं सकता, क्योंकि बच्चे या बड़े सबको आम के खट्टे मीठे chutney पसंद होते हैं। और इस chutney को आप एक हफ्ता तक फ्रिज में स्टोर करके रख सकते हैं, ये ख़राब नहीं होंगे। आप मुझे Instagram या Facebook में फॉलो कर सकते हैं। अगर आप इस channel में नए हैं तो channel को सब्सक्राइब कर दें। यदि आपका कोई suggestion है तो comment के ज़रिए आप मुझे कह सकते हैं। तो चलिए अब आप मिलते हैं एक नई recipe के साथ। Bye bye.